दोस्तों, बिहार में जब से शिक्षक भर्ती आई है और शिक्षक भर्ती के लिए यहाँ पर नई नियमावली आई है, तब से काफ़ी सारा विरोध और काफ़ी सारे संशोधन देखने को मिल रहे हैं। इसमें कई याचिकाएं भी हाईकोर्ट में दायर की गई हैं। इस संबंध में आज की खबर में प्रकाशित किया गया है कि शिक्षक भर्ती पर रोक से कोर्ट का इनकार। पटना से प्रकाशित खबर है, यहाँ पर कहा जा रहा है पटना हाईकोर्ट ने पौने दो लाख शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया पर रोक लगाने से साफ इनकार कर दिया है। कोर्ट ने शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया और इसकी नियमावली को चुनौती देने वाली करीब एक दर्जन याचिकाओं पर मंगलवार को एक साथ सुनवाई की, यानी लगभग बारह याचिकाएं दायर हो चुकी हैं। मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति के विनोद चंद्रन और न्यायमूर्ति पार्थ सारथी की खंडपीठ ने सुनवाई के बाद यह आदेश दिया। आवेदकों की ओर से अधिवक्ता अधिवक्ताओं के नाम है यहाँ पर। इसके अलावा कहा जा रहा है अधिवक्ता ने कोर्ट के बत, कोर्ट को बताया कि पौने दो लाख शिक्षकों की बहाली के लिए बिहार राज्य शिक्षक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई व सेवा शर्तें नियमावली 2023 की वैधता को चुनौती दी गई है। उनका कहना था कि वर्ष 2006 में शिक्षकों की बहाली के लिए नियमावली बनाई गई थी, फिर 2008, 2012 और 2020 में नियमावली लागू की गई। इसी के तहत प्रदेश में शिक्षकों की नियुक्ति की गई। इन सभी नियमावली को समाप्त कर नई नियमावली लागू कर दी गई है। उनका कहना था कि पूर्व के नियमों के तहत स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति का अधिकार पंचायत पंचायत समिति और जिला परिषद और नगरपालिका के हाथों में था। अब सरकार बिहार लोक सेवा आयोग बीपीएससी के माध्यम से बहाली कर रहा है। उसका उनका कहना था कि पंचायतों पंचायत समिति, जिला परिषदों व नगरपालिका से शिक्षकों की बहाली का अधिकार वापस लेना स्थानीय स्वायत्तता के सिद्धांतों का हनन है। नए प्रावधानों के अनुसार पौने दो लाख शिक्षकों की बहाली के लिए परीक्षा के आधार पर नियुक्ति की अनुशंसा करने की जिम्मेदारी बीपीएससी को दी गई है, जबकि इसके पूर्व टीटी पास उम्मीदवारों को शिक्षक बहाल किया जाता था। यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि समानता के खिलाफ, समानता के सिद्धांत के खिलाफ है। कहा जा रहा है वर्ष 2006 नियमावली के तहत नियुक्त शिक्षकों की योग्यता और कार्य नई नियमावली के समान है। नए नियम के अनुसार जो शिक्षक बहाल होंगे उन्हें वेतन दिया जाएगा। यह समानता के सिद्धांत के खिलाफ है। तो यहाँ पर फिलहाल कोर्ट ने इनकार कर दिया है। रिक्तियों की अगर हम बात करें तो एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ नियुक्तियाँ होनी है बीपीएससी से। बारह जुलाई है आवेदन के लिए आखिरी तारीख। इसमें अन्य स्टेट के कैंडिडेट भी फॉर्म भर रहे हैं। सत्तर हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने फॉर्म भर दिया है। परीक्षा की डेट भी यहाँ पर क्लियर हो चुकी है। चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस को ये परीक्षा होगी अगस्त में और बाईस अगस्त को इसकी सुनवाई लगी है, यानी तब तक परीक्षा के करीब ही ये मामला पहुंचेगा और इसमें कुछ खास होना नहीं है, ठीक है। और मिलते हैं नई अपडेट के साथ। जैसे इस मामले में कोई महत्वपूर्ण अपडेट आएगी हम आपको सूचित करेंगे। यहाँ पर भी इस खबर को प्रकाशित किया गया है कि राज्य सरकार को बड़ी राहत, क्योंकि राज्य सरकार अपने हिसाब से ही कानून बना सकती है नियुक्ति के लिए, तो इसमें कोर्ट दखल नहीं करेगा। इस वीडियो में इतना ही। ऐसी महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखिएगा।